नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे प्रेमचंद की कहानी पूस की रात की तत्वों के आधार पर समीक्षा। तो आइए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करें तो इस कहानी को प्रेमचंद ने बहुत ही मार्मिक और संवेदनशील तरीके से लिखा है। इस कहानी में प्रेमचंद जी ने अपने देश के किसानों की दशा के बारे में बताया है कि वो कैसे अपना जीवन गुजारते हैं। उनकी गरीबी और उनके पास जो संसाधनों की कमी है, जिसका प्रभाव उनके जीवन पर दिखाई देता है, वो इस कहानी के मुख्य पात्र हल्कू के मार्मिक चित्रण द्वारा दिखाया गया है। हल्कू के जो हालात हैं या उसकी जो अवस्था है, उससे हम समझ सकते हैं कि भारतीय किसान कैसा जीवन जीने को मजबूर है। तो अगर तात्विक समीक्षा की बात करें तो सबसे पहला तत्व कौन सा है, वो है कथानक का। देखिए, कोई भी कहानी उसका कथानक अगर संक्षिप्त होगा या रोचक होगा तो वो पढ़ने में पाठक का मन लगेगा और वो कहानी प्रभावित करने वाली होगी। तो इस कहानी के कथानक की अगर बात करें तो इसका कथानक भी कैसा है, संक्षिप्त और रोचक कथानक है। कहानी में घटनाओं, पात्रों और परिवेश का सुंदर समायोजन देखा जा सकता है। कहानी की शुरुआत कहाँ से होती है? हल्कू के घर से होती है। हमने जब कहानी पढ़ी थी तो उसमें पढ़ा था, मुन्नी झाड़ू लगा रही है और हल्कू के घर में कौन आता है? सहना आता है। क्या करने के लिए? कर्ज लेने आया है। कर्ज कौन सा है? जब हल्कू ने खेती की तो उसमें जो भी खेती के लिए आवश्यकता होती है उन सब चीज़ों को लाने के लिए, जैसे बीज है या अन्य जो सामग्री रहती है, लाने के लिए हल्कू सहना से कर्ज लेकर आया था, तब उसने अपनी फसल बोई थी। लेकिन सहना का वो कर्ज कभी चुका ही नहीं पाता। और ये भारतीय किसान की मार्मिक दशा है कि वो एक बार अगर किसी ज़मींदार से कर्ज ले ले तो उस वो उसको चुका ही नहीं पाता, सारी उम्र उसके ब्याज में ही निकल जाती है, मूल तो बहुत दूर की बात है। तो यहाँ पर हल्कू की पत्नी मुन्नी सहना को पैसे देने से इनकार करती है, क्योंकि जो रुपए हैं वो कितने हैं? तीन रुपए हैं। इन तीन रुपयों का क्या करना था? हल्कू को सर्दी से बचाने के लिए कंबल खरीदने की उन्होंने उन्होंने सोचा था कि हम ने ये तीन रुपए जोड़ रहे हैं ताकि पूस का महीना जब आएगा और हल्कू को जब खेत में जाना पड़ेगा तो उसके लिए कंबल की आवश्यकता होगी ताकि वो ठंड से बच सके। लेकिन हल्कू हालातों को समझते हुए सहना को तीन रुपए दे देता है, क्योंकि हल्कू को पता है कि अगर सहना को रुपए नहीं दिए तो सहना गाली गलौज करेगा और उसके साथ पूरा व्यवहार करेगा। आखिरकार पूस की वह ठंडी रात आ जाती है जब हल्कू व उसका कुत्ता जबरा खेत में रखवाली के लिए जाते हैं। बहुत अधिक सर्दी होने के कारण हल्कू बहुत परेशान है। कहानी में उसके भावों को यथार्थ रूप में चित्रित किया गया है। अधिक सर्दी के कारण हल्कू खेत में आए जानवरों को नहीं निकाल पाता। जो खेत में जानवर कौन से हैं? नील गाय हैं, वो खेत में घुस जाती है और उसके खेत को चरने लगती हैं।
जबरा पूरी रात मेहनत करता है उनको निकालने का, लेकिन हल्कू नहीं जा पाता क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी और वहीं पर जो उसने अलाव जलाई थी उसी के पास ही वो सो जाता है। नील गायें या जानवर पूरा खेत तहस नहस कर देते हैं। सुबह होने पर मुन्नी खेत के हालात देखकर चिंतित होती है। आकर वो हल्कू को जगाती है और खेत के बारे में बताती है। दोनों जाकर जब देखते हैं तो मुन्नी बताती है कि अब हालात और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएँगे, लेकिन हल्कू मुस्कुराकर अपने भावों की अभिव्यक्ति देता है और कहता है कि कम से कम अब इतनी सर्दी में खेत में तो रात नहीं गुजारनी पड़ेगी, यानी रात की ठंड से तो कम से कम मैं बच पाऊँगा। तो ये भारतीय किसान की एक मार्मिक भावाभिव्यक्ति है कि वो अपनी फसल के खराब होने के बाद भी उससे छुटकारा पाकर खुश है, क्योंकि किसानी करना कोई इतना सरल और आसान कार्य नहीं है जो कि बहुत ही सरलता से किया जा सके। उसको बोना, फिर उसको कटाई तक उसका ध्यान रखना, और एक ऐसे किसान के पास जिनके पास पूर्ण संसाधन भी नहीं है, यानी संसाधनों का अभाव होने के कारण हल्कू को जीवन में जो कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा था, ये प्रत्येक आम भारतीय किसान की कहानी है। उसके बाद हमारा दूसरा जो पॉइंट बनेगा, दूसरा जो तत्व है वो क्या है, पात्र योजना। देखिए, पात्र योजना द्वारा किसी भी कहानी के कथानक को पूर्णता प्राप्त होती है। इस कहानी में कुल चार पात्र हैं। किसान जिसका नाम हल्कू है, हल्कू की पत्नी है मुन्नी, महाजन या जमींदार है सहना, हल्कू का पालतू कुत्ता है जिसका नाम है जबरा। मानवेतर प्राणियों की जो कल्पना करी है प्रेमचंद ने अपनी कहानी में, वो अद्भुत है। यहाँ पर जबरा और हल्कू के बीच जो आपसी तालमेल है, आपसी दोस्ती है, वो अपने आप में अनोखी है। यहाँ हल्कू की अगर बात करें तो ये कहानी का केंद्रीय पात्र है। वह समाज के गरीब किसान का प्रतिनिधित्व करता है। हल्कू की आर्थिक आर्थिक स्थिति बहुत खराब है, इसीलिए फसल के लिए उसे कर्ज लेना पड़ता है। मेहनत, मजदूरी और खेती की उपज से भी कर्ज नहीं चुका पाता, बचाए रुपए भी महाजन को देने पड़ते हैं। हल्कू शांत स्वभाव व हालात से समझौता करने वाला पात्र है, क्योंकि उसे पता है कि वो इन हालातों को नहीं बदल सकता। इसके साथ साथ जबरा के प्रति भी उसका जो स्नेह भाव है वो कहानी में दिखाई देता है। एक मानव का मानवेतर प्राणी के साथ जो संबंध है वो इस कहानी में हम बखूबी देख पाते हैं हल्कू और जबरा की मित्रता के कारण। दूसरा यहाँ पर पात्र है मुन्नी। ये हल्कू की पत्नी है। वह अपने पति व परिस्थितियों के प्रति चिंता का भाव रखने वाली स्त्री है। अपने पति की सेहत की उसे चिंता है, फसल जो पशुओं द्वारा चर ली गई है उसकी उसकी उसे चिंता है क्योंकि अब धन नहीं आएगा और महाजन पैसे लेने के लिए आ जाएगा। तो इस तरह के जो बातें हैं वो मुन्नी के माध्यम से हमें पता चलती है। उसके साथ साथ उसका जो स्वभाव है वो विद्रोही स्वभाव की नारी है, क्योंकि जब सहना पैसे लेने के लिए आ, आता है तो मुन्नी हल्कू को कड़े शब्दों में उसे तीन रुपए देने से इनकार करती है।
दूसरा यहाँ पर देखें, तीसरा जो मुख्य पात्र है वो कौन सा है? सहना है। ये जमींदारी परंपरा का प्रतिनिधित्व करने वाला पात्र है। उसके बाद चौथा पात्र है जबरा। ये हल्कू का पालतू कुत्ता है, स्वामी भक्त है, वह अपने कर्तव्य के प्रति सजग है। हल्कू जब अलाव जलाता है तो जबरा भी वहाँ पर उस गर्माइश का अनुभव करता है और उसे भी अच्छा लगता है, लेकिन जैसे ही उसे अंदाज़ा होता है कि खेत में आवारा पशु आ गए हैं तो वो उस अलाव का और अपने मालिक के पास रुकने का लालच नहीं करता, बल्कि अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए रात भर जानवरों के साथ में भौंकता है, उन्हें निकालने का प्रयास करता है। तो इससे पता चलता है कि जबरा अपने स्वामी के प्रति कितना वफादार है और अपने कर्तव्य का पालन बखूबी करना जानता है। इसके बाद जो तत्व है वो है देश काल व वातावरण। देखिए, किसी भी कहानी रचना में देश काल और वातावरण की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि रचना के पात्र व घटना देश काल व वातावरण की ही उपज होती है। इस कहानी में ग्रामीण समाज की महाजनी सभ्यता का चित्रण किया गया है। वह इस परंपरा से प्रभावित गरीब किसान का चित्रण तत्कालीन परिस्थितियों को सशक्त रूप से चित्रित करता है। जिस समय इस कहानी की रचना की गई वह देश में स्वतंत्रता आंदोलन का समय था। जमींदारी प्रथा चारों ओर व्याप्त थी। विदेश में जो घटनाएँ घटित हो रही थी उनसे भी प्रेमचंद प्रभावित हो रहे थे, तो उनका प्रभाव भी कहानियों में देखा जा सकता है। इसके साथ साथ जो जमींदारी प्रथा के कारण किसानों को अनेक प्रकार के शोषण का शिकार होना पड़ रहा था, वो भी इस कहानी में चित्रित किया गया है। तो कहानी के अनुकूल अगर हम देखें तो तत्कालीन समय समाज की बहुत ही सुंदर तरीके से व्यवस्था इस कहानी के माध्यम से दर्शाई गई है। उसके बाद अगर देखें संवाद योजना, देखिए पूरी कहानी संवादों पर निर्भर करती है और कोई भी सफल कहानी तभी सफल कहानी कही जा सकती है जब उसके संवाद, पहली बात तो कि वो पात्रों के अनुकूल हो, जैसे पात्र हो वैसे संवाद हो, देश काल और वातावरण को चित्रित करने वाले हो, सशक्त हो, छोटे और प्रभावशाली संवाद ही किसी कहानी को सफलता की कसौटी पर पहुँचा सकते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो पूस की रात कहानी ग्रामीण भारतीय जीवन से जुड़ी है, इसीलिए प्रेमचंद ने पात्रों के अनुकूल ग्रामीण अभिव्यक्ति का चयन किया है। मुन्नी और हल्कू का जो वार्तालाप है या जबरा और हल्कू के बात करने के जो दृश्य हैं, सभी घटनाओं में संवादों की उपयोगिता देखी जा सकती है। यहाँ पर भी संवाद पात्रों के अनुकूल है, संक्षिप्त और प्रभावी या प्रभावशाली संवादों की योजना की गई है। कहानी के संवाद योजना कहानी को जीवंत बनाने में पूर्णतः सहायक बन पड़ी है।
तो कोई भी कहानी संवादों से ही सफलता तक प्राप्त संवादों से ही सफलता प्राप्त कर सकती है। तो इस कहानी में जो संवाद है वो पाठक को प्रभावित करने वाले हैं, इसीलिए एक सफल कहानी कही जाती है। उसके बाद आता है भाषा शैली। देखिए, कहानी को रोचक बनाने के लिए पात्रों के अनुकूल भाषा का प्रयोग किया जाता है, जिससे संवादों को अधिक सार्थकता प्राप्त होती है। इस कहानी में अगर देखें तो हिंदी खड़ी बोली के साथ साथ अरबी और फारसी के शब्दों का प्रयोग तथा ग्रामीण जीवन से संबंधित शब्दों का सुंदर तरीके से कहानी के पात्रों के माध्यम से या कहानी के पात्रों के अनुकूल प्रयोग किया गया है। जैसे पात्र हैं, वैसे ही उनके संवाद हैं और उसी प्रकार की भाषा के शब्दावली का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर मानवीय और मानवेतर संबंधों को दर्शाने में भी संवाद महत्वपूर्ण रूप से सक्षम है। देखिए, मानव यहाँ पर कौन है? हल्कू है। और मानवेतर प्राणी कौन है? यहाँ पर जबरा है। दोनों के आपसी जबरा सिर्फ़ कूं की आवाज़ कर सकता है, लेकिन फिर भी ऐसे लगता है कि हल्कू उसकी सारी भावनाओं को समझ रहा है और जबरा भी उसके प्रत्येक प्रश्न का उत्तर बखूबी दे रहा है। ये शैली प्रेमचंद जी की ही हो सकती है। तो भाषा शैली के दृष्टिकोण से अगर देखें तो कहानी में भाषा पात्रों के अनुकूल है, भावों के अनुकूल है, तत्कालीन वातावरण के अनुकूल भाषा का चयन इन्होंने किया है। अगर शैली की बात करें तो देखिए यहाँ पर मैं डालना भूल गई हूँ। देखिए शैली में अगर देखें तो कहानी में संवाद होते हैं तो संवादात्मक शैली तो निश्चित तौर पर बनती ही है। दूसरा देखें तो कहानी में बहुत से दृश्यों का वर्णन किया गया है तो संवादात्मक शैली के साथ साथ वर्णात्मक शैली का भी सुंदर प्रयोग यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके साथ साथ जैसे जैसे हम पढ़ते हैं तो हमारी आँखों के सामने हल्कू, जबरा, खेत, जलती हुई अलाव, रात्रि के अंधकार का चित्र जैसे आँखों के सामने स्पष्ट हो जाता है। तो बिंबात्मक या चित्रात्मक शैली भी बहुत सुंदर तरीके से इस कहानी में इस्तेमाल की गई है। तो वो सब चीज़ें भी आप यहाँ पर लिख लें। जब आप प्रश्न का उत्तर दें तो ये बातें भी आपको इसमें डालनी है। इसके बाद बात करते हैं उद्देश्य की। देखिए, पूस की रात कहानी का मूल उद्देश्य क्या है? ये व्यवस्था दोष को उजागर करना है। व्यवस्था दोष जो हमारे समाज में है, हमारे प्रशासन में है, जिससे कि आम आदमी प्रभावित होता है और आम जन की निरीहता और विवशता को दिखाना है। क्योंकि हल्कू जो है वो कितना निरीह है, कितना विवश है, वो चाहकर भी अपने हालातों में बदलाव नहीं कर सकता। जो किसी तरह तीन रुपए उसने जोड़े थे, वो भी उसे विवश होकर सहना को देने पड़ते हैं। तो ये विवशता हम इस कहानी में देख सकते हैं, जो दिखाना प्रेमचंद जी का मुख्य उद्देश्य है। हल्कू और जबरा के क्रियाकलाप, मुन्नी का आक्रोश, सहना का व्यवहार, सभी इसी उद्देश्य उद्देश्य मूलक तथ्य की ओर संकेत करते हैं।
जबरा की जो मौत है वस्तुतः पशुवत मनुष्य की मौत की प्रतीक है, क्योंकि जब आखिर में जब कहानी समापन की ओर जाती है तो अंत में हम देखते हैं कि जबरा उस चारपाई के नीचे बेसुध पड़ा है और ऐसे लग रहा है कि उसमें जान बाकी नहीं है। तो यहाँ पर पशुवत मनुष्य की मौत की मौत का प्रतीक उसको माना गया है। मानव भी तो इसी प्रकार मर रहा है कुट कुट कर। जैसे जबरा ने रात को सर्दी सहन की, वैसे ही हल्कू ने भी उन विपरीत परिस्थितियों का सामना किया। व्यवस्था की विषमता रूपी नीति ने आमजन को शोषित होने के लिए विवश तो किया है। दूसरी तरफ़ खेतों के उजड़ जाने पर हल्कू का खुश होना, ये आमजन में व्यवस्था दोष के कारण आ गई पलायन की प्रवृत्ति को उजागर करता है। देखिए, पलायन क्या होता है? किसी चीज़ को छोड़कर दूसरी की तरफ़ चलना। यहाँ पर किसान पलायन कर रहे हैं। किसकी ओर? किसान अपने खेतों को, अपने गाँव को छोड़कर शहरी सभ्यता और मशीनीकरण की तरफ़ चल रहे हैं या जा रहे हैं, या वो मजदूरी करने को मजबूर हैं। तो ये पलायन की जो प्रवृत्ति है वो भी इस कहानी के माध्यम से दिखाना लेखक का मूल उद्देश्य या मुख्य उद्देश्य कहा जा सकता है। तो उम्मीद करती हूँ कि तात्विक दृष्टिकोण से जो हमने कहानी की व्याख्या की है ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।